ऑलराइट गाइस, सो हमारी ये जो आई डिस्कस वेबसाइट है, जो फोरम वेबसाइट है, उसमें अभी हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो हमारी थ्रेड वाला पेज है उसको थोड़ी सी सजावट हम लोग करेंगे। आज मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि जो मेरा वी एस कोड है उससे सबसे पहले तो थ्रेड वाले पेज में आ जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पर ये जो मैंने कमेंट लगा रखा है इसको हटा के मैं इसका ट्रीटमेंट करूँगा। लेकिन उससे भी पहले यहाँ पर मैं करूँगा क्या कि जो मेरे डिस्कशंस लिख कर आ रहा है, सबसे पहले तो मैं यहाँ से सारे के सारे डिस्कशंस जो हैं एक थ्रेड के करस्पॉन्डिंग उनको पुल करूँगा। तो यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को दिखाऊँ अपनी टेबल और ख़ुद भी देखूँ, मुझे याद नहीं रहता टेबल टू बी ऑनेस्ट, तो मेरी जो थ्रेड्स हैं उसमें मैंने क्या क्या बनाया था, ID, title, description, category ID, user ID जिसने डाला है, यूज़र आईडी बाय डिफ़ॉल्ट अभी ज़ीरो है, तो वो चीज़ जो है हम लोग देख लेंगे अभी। अब यहाँ पर देखो क्या है कि मैंने यहाँ पर थ्रेड आईडी, थ्रेड टाइटल ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं। अब मैं चाहता ये हूँ कि यहाँ पर जब मैं कोई भी आए यहाँ पर तब क्या होना चाहिए, डिस्कशन सारे आ जाने चाहिए, यानी कि ये सारे के सारे जो कमेंट्स अगर किसी यूज़र ने किए हैं तो वो आ जाएँ। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी कोई कमेंट्स की कोई टेबल बनाई नहीं है, कैटेगरी की बनाई है और थ्रेड्स की बनाई है। तो मुझे एक सबसे पहले कमेंट की टेबल बनानी पड़ेगी। तो आ जाओ यहाँ पर कमेंट की टेबल बनाते हैं। तो मैं यहाँ पर कमेंट यहाँ पर लिखता हूँ और यहाँ पर मैंने कमेंट लिखा और यहाँ पर इस डेटाबेस में हम टेबल बना रहे हैं। सबसे पहले तो मैं कमेंट अंडरस्कोर आईडी कर दूंगा और उसके बाद मैं कमेंट अंडरस्कोर कंटेंट कर दूंगा जो कि मेरा टेक्स्ट रहने वाला है। और ये जो मेरी आईडी है इसको मैं इंटीजर एट कर देता हूँ। और मेरा जो यहाँ पर और क्या होगा, और ये जो कमेंट होगा वो किसी थ्रेड से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं वापस से खोलूँ इसको, अपने ये जो मेरा आई डिस्कस डेटाबेस है इसको खोलूँ, तो ये जो कमेंट है वो किसी थ्रेड से रिलेटेड होगा, होगा नहीं होगा किसी थ्रेड से रिलेटेड। तो अब यहाँ पर ये जो कमेंट है जिस भी थ्रेड से रिलेटेड होगा मैं यहाँ पर इसको डाल दूंगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा थ्रेड आईडी, जो भी थ्रेड आईडी है वो डाल दूंगा यहाँ पर, जिस भी थ्रेड से रिलेटेड है, जिस भी थ्रेड का ये कमेंट है वो डाल दूंगा। और जो चौथी चीज़ मैं डालने वाला हूँ वो क्या डालूंगा, यहाँ पर थ्रेड आईडी और कमेंट टाइम, सॉरी थ्रेड नहीं कमेंट टाइम। तो कमेंट का टाइम डाल दूंगा, इसको मैं डेट टाइम बना दूंगा और डेट टाइम बना के इसको बाय डिफ़ॉल्ट मैं कह दूंगा कि भाई ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या हो जाए, इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू ले लेता हूँ, करंट टाइम स्टैम्प इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू कर देना और जो थ्रेड आईडी है वो भी इंटीजर एट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो करके, अभी मैं इसको ऑटो इंक्रीमेंट मैं करना भूल गया, तो ये प्राइमरी की और ऑटो इंक्रीमेंट बन गई है। यहाँ पर कमेंट आईडी जो है इस टेबल को क्रिएट कर लिया अब मैंने, ठीक है। तो ये टेबल बन गई है मेरी कमेंट नाम से। अब कमेंट्स नाम से बनानी थी टेबल मुझे, तो मैं इसको रिनेम कर लूँगा, लेकिन कमेंट ही रहने देते हैं यार, क्या प्रॉब्लम है, कमेंट्स कर लेते हैं यार, वैसे थोड़ी कंसिस्टेंसी रहेगी। तो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर चेंज करना चाहता हूँ, तो इसके स्ट्रक्चर में अगर मैं आऊँ, इस टेबल को रीनेम करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा ऑपरेशंस में, और ये चीज़ें भी जो है हमें आनी चाहिए। रीनेम टेबल टू कमेंट्स कर देता हूँ मैं, इस टेबल को कमेंट्स करना चाहता हूँ, गो करूँगा और ये कमेंट्स हो गई, ठीक है। तो ज़्यादा कोई कमेंट्स करना ज़रूरी नहीं है, बट यहाँ पर क्योंकि मैंने सबको प्लूरल बनाया है, कैटेगरीज, कमेंट्स, थ्रेड्स, थोड़ी सी कंसिस्टेंसी भी ज़रूरी है, ठीक है। चलो जी बढ़िया। अब यहाँ पर मैं करूँगा क्या, मैंने ये सारी चीज़ों को इस तरह से लिंक कर दिया। अब ये कमेंट जो है मेरे, मैं इसमें कमेंट्स जो है यहाँ पर सबसे पहले एक फॉर्म रखना चाहता हूँ जिससे कि कमेंट ऐड हो जाए, ठीक है। तो करेंगे क्या यहाँ पर हम लोग सिमिलरली जिस तरह हमने थ्रेड को ऐड करने के लिए स्क्रिप्ट लिखी थी, उसी तरह हम लोग कमेंट को भी ऐड करने के लिए स्क्रिप्ट लिखेंगे और बहुत ही सिमिलर होने वाली है वो इस स्क्रिप्ट के। तो इसको कॉपी करेंगे सबसे पहले और यहाँ पर पेस्ट करेंगे। कहाँ पेस्ट करेंगे? डिस्कशंस के ऊपर। तो मैंने एक कंटेनर बनाया था यहाँ पर, सबसे पहले मैं उसको पेस्ट करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं इस कंटेनर को पेस्ट करना चाहता हूँ जिसके अंदर मैंने फॉर्म डाला था। तो मैं देख रहा हूँ यार वो कंटेनर कहाँ गया, ये रहा वो कंटेनर जिसके अंदर मैं फॉर्म रखना चाहता हूँ। तो ये कंटेनर मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है, पेस्ट कर दिया है, सेव किया इसको मैंने। तो प्रॉब्लम टाइटल नहीं, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा, आ, ये हटा देता हूँ एक डिव, मैं सिर्फ कमेंट रखना चाहता हूँ, और यहाँ पर पोस्ट कमेंट, ठीक है। तो इलेबोरेट योर कंसर्न हटा के मैं लिख देता हूँ टाइप योर कमेंट, ठीक है। और उसके बाद ये जो नेम और D E S C S को मैं कमेंट कर देता हूँ, यहाँ पर भी कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। I D is equal to comment, name is equal to comment, rows is equal to three by default जो मैंने यहाँ पर दिया था। रिलोड करूँ उसको तो देखो स्टार्ट अ डिस्कशन हटा के पोस्ट अ कमेंट कर देता हूँ उसको मैं, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पोस्ट अ कमेंट, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को दिखे। और पोस्ट अ कमेंट यहाँ पर लिख दिया मैंने, और इसको मैं रिलोड करूँगा अगर तो आप लोग देखो पोस्ट अ कमेंट यहाँ पर आ गया, टाइप योर कमेंट, यहाँ पर कोई भी इंसान अपना कमेंट टाइप कर सकता है और पोस्ट कमेंट पे क्लिक करेगा तो वो यार डिस्कशन में दिख जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पर कुछ है नहीं ऑलरेडी, तो मैं चाहूँगा कि जैसे कि मैंने यहाँ पर आप लोगों को दिखाया था बनाकर कि अगर कुछ भी नहीं है तो ये लिख कर आ रहा था। अब यहाँ पर तो मैंने डाल दिया था, मैं जेंगो में जाऊँगा जहाँ पर कि लिख के आ रहा है नो थ्रेड्स फाउंड। तो मैं क्या करूँगा, यही वाला इफ स्टेटमेंट यूज़ करूँगा थ्रेड लिस्ट वाला, और यहाँ पर लिखूँगा कि भाई देखो अगर यहाँ पर no result is equal to true है तो ये एको करा दो। ये मैंने कहाँ पर लिखा है, तो बेसिकली जब मैं सारे थ्रेड्स फैच कर रहा हूँ तब मैं ऐसा करूँगा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर थ्रेड्स फैच करूँगा। तो अभी मैंने क्या किया, एक कमेंट पोस्ट करने का फॉर्म बना दिया, I D is equal to comment, name is equal to comment कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर नीचे ये कमेंट आउट जो मैंने कर रखा था एच टी एम एल का, ये जो कमेंट लगा हुआ है यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको मैं हटा लेता हूँ। और अब मैं करूँगा क्या, यहाँ पर फेच करूँगा कमेंट्स में से। कहाँ से, कमेंट्स में से।
तो मैं लिखूंगा select star from comments where thread cat I D is equal to dollar I D. तो यहाँ पर कमेंट्स में मेरे पास थ्रेड आईडी होगा, तो मैं यहाँ पर थ्रेड आईडी कर दूंगा। मैंने थ्रेड आईडी बना रखा है अपने कमेंट्स के अंदर। तो मैं बेसिकली यहाँ पर ये कह रहा हूँ कि भाई देखो ऐसा है कि जो मेरे कमेंट्स हैं उनमें से वो सारे कमेंट्स फेच कर लो जहाँ थ्रेड आईडी ये है। तो मैंने कह दिया कि जब थ्रेड आईडी ये होगी तो वो सारे कमेंट्स मुझे फेच करके दे दो, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया है यहाँ पर कमेंट आईडी, कमेंट कंटेंट और थ्रेड आईडी और कमेंट टाइम, ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पर डालनी है। कमेंट टाइम तो खुद डल जाएगा, अब कमेंट कंटेंट डल जाएगा, कमेंट आईडी खुद डल जाएगी, कमेंट टाइम खुद डल जाएगा, थ्रेड आईडी और कमेंट कंटेंट मुझे डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं करूँगा क्या कि मेरा कहाँ गया थ्रेड वाला पेज, मैं ये थ्रेड लिस्ट को बंद कर देता हूँ अभी, मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। मैं यहाँ पर लिखूँगा जब थ्रेड आईडी ये हो, ये सारा फेच करो, मुझे चाहिए यहाँ पर जो थ्रेड है उसका कंटेंट चाहिए, कमेंट कंटेंट चाहिए बेसिकली। तो अगर मैं यहाँ पर आपको लेके जाऊँ तो कमेंट कंटेंट चाहिए मुझे, मेन वही है। और किस यूज़र ने कमेंट किया ये भी मैं एक्चुअली अगर मैं इसको भी सेव कर लूँ तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मैंने कमेंट आईडी लिखा है, कमेंट कंटेंट लिखा है, थ्रेड आईडी लिखा है, कमेंट टाइम लिखा है, कमेंट बाय नहीं लिखा है मैंने यहाँ पर। मुझे ये भी लिखना चाहिए था कि कमेंट बाय किसने कमेंट किया है। तो चलो एक काम करते हैं, यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, इसको चेंज करते हैं टेबल को, और यहाँ पर add one column after thread ID, और यहाँ पर मैं भूल गया कमेंट अंडरस्कोर बाय, उसमें उस यूज़र का जो आईडी है वो आएगी। इसको भी इंटेट कर देता हूँ अभी के लिए, अभी मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ इसको, लेकिन होना ज़रूरी है कि भाई किसने कमेंट मारा है वो चीज़ होना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अभी हम कमेंट बाय को छोड़ देंगे, उसको यूज़ नहीं करेंगे, सारे कमेंट्स को फेच करके कमेंट अंडरस्कोर कॉन्टेंट, ठीक है, यहाँ पर लिखूंगा कॉन्टेंट इज इक्वल टू और ID is equal to comment underscore ID और comment underscore content, comment ID, comment content, और उसके बाद यहाँ पर ये डीएससी हटा देता हूँ, ये तो मैंने पहले कॉपी किया वहाँ से तो इसलिए दिखाई दे रहा है। तो ये टाइटल मुझे नहीं चाहिए यहाँ पर, मुझे यहाँ पर मैं देखता हूँ मुझे कैसा दिखाई पड़ रहा है, मैं टाइटल की जगह ही पूरा कमेंट डाल दूंगा, या फिर टाइटल हटा देता हूँ, डीईएससी की जगह पूरा कमेंट डाल दूंगा, और मुझे एच फाइव नहीं चाहिए तो मैं यहाँ पर सीधे कमेंट का कॉन्टेंट ही डाल दूंगा सीधे से। मैं कहूँगा भाई देखो ऐसा है, यहाँ पर सीधे कॉन्टेंट डाल दो, ठीक है। सेव किया, इसमें एक मैं कमेंट का कंटेंट भी डाल देता हूँ करस्पॉन्डिंग टू थ्रेड आईडी 1। तो इंसर्ट में जाता हूँ, मैं यहाँ पर लिखूँगा 1 और दिस इज अ कमेंट लिख देता हूँ, और उसके बाद थ्रेड आईडी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ 1, क्योंकि मैं चाहता हूँ ये यहाँ पर अपीयर करे। 1 मेरा पाइथन है if I am not wrong. और उसके बाद कमेंट बाय में मैं लिख दूंगा 0, अभी बाय डिफ़ॉल्ट सारे यूज़र को मैं 0 मान रहा हूँ, और ये मेरा इंसर्ट हो गया। अब मैं इसको रिलोड करूंगा अगर यहाँ पर, तो यहाँ पर मुझे कुछ एरर मिल रहा है, मैं देख रहा हूँ लाइन नंबर 64 पे कुछ एरर मिल रहा है। ये कह रहा है cat I D is equal to आपका कुछ लाइन नंबर 64 पे कह रहा है ये कि नहीं है कैट आईडी। तो मैं I D is equal to क्या करूँगा, मेरी जो आईडी है वो थ्रेड आईडी होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैंने यहाँ पर जो यूज़र में सॉरी यूआरएल में यूज़ किया है वो थ्रेड आईडी यूज़ किया है, तो कैट आईडी ना यूज़ करके थ्रेड आईडी यूज़ कर दूँगा, क्योंकि मेरे गेट वाले जो मेरा यूआरएल है उसमें थ्रेड आईडी के नाम से है ये, पहले मेरा कैट आईडी के नाम से था। अब मैं इसको रिलोड करता हूँ यहाँ पर और दिस इज़ अ कमेंट, ये देखो ये आ गया, ठीक है। जब मेरा यूज़र आ जाएगा, जब मेरा यूज़र आ जाएगा तो मैं यहाँ पर यूज़र का नाम भी डिस्प्ले करा दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए मैं दिस इज़ अ कमेंट यहाँ पर डिस्प्ले करा पा रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं रिलोड करूँ अगर यहाँ पर, सॉरी इंस्पेक्ट करूँ अगर यहाँ पर, तो वर्टिकली अगर आप सेंटर कराना चाहते हो इसको तो फ्लैक्स बॉक्स वगैरह बना के करा लेना। मैं डिज़ाइनिंग अभी ज़्यादा नहीं कर रहा हूँ, हालांकि कंटेंट जब बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बड़े-बड़े कमेंट यूज़र लिखेंगे तब दिस विल मेक सेंस, ठीक है, ये बिल्कुल सही दिखेगा। अभी के लिए मैं इसको दिस इज़ द कमेंट ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। तो अगर कोई इंसान अब कमेंट पोस्ट करना चाहे तो वो कैसे करेगा, ये हम जो है आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे। सो गाइज इस पॉइंट पर आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं करा तो काइंडली मुझे इस वीडियो में एक लाइक they दें, और उसी के साथ साथ अपने लिए आप अपने लिए इस playlist को एक्सेस ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर ये playlist आप लोगों ने एक्सेस नहीं करी तो ये डिफिकल्ट हो जाएगा मेरे लिए और आप लोगों के लिए सीख पाना, मेरे लिए सिखा पाना, क्योंकि ये जो playlist मैंने बनाई है आप लोगों के लिए, मैंने यही चीज़ दिमाग में रख के बनाई है कि आप लोगों को मुझे शुरू से लेकर आखिर तक PHP सिखानी है, और ये तभी मुमकिन हो पाएगा जब आप लोग जिस हिसाब से मैंने कोर्स को डिज़ाइन किया है उस हिसाब से कंज्यूम करेंगे। सो आई होप कि आप लोग समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ यहाँ पर, और आप लोग जो है इस playlist को ज़रूर एक्सेस करेंगे। सो गाइज इस playlist को यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके इसको सेव ज़रूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.